तो रिया, अब तुम्हें कैसा लग रहा है?
डॉक्टर, मेरे बाएं घुटने में अभी भी बहुत दर्द है, सूजा हुआ है और मेरा बायां हाथ भी नहीं हिला पा रही हूँ मैं। मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, लेकिन सच कहूँ मुझे थोड़ी खुशी हो रही है क्योंकि मुझे स्कूल से कुछ छुट्टी मिलने वाली है।
<laughs> रिया बेटा, तुम्हें चोट लगी है और वही दुख रहा है। अभी शायद तुम्हें अस्वस्थ लगेगा। और हाँ, प्लास्टर के कारण तुम अपना बायां हाथ ज़्यादा हिला नहीं सकती, किंतु चिंता की कोई आवश्यकता नहीं है। मैंने दवाई दे दी है और तुम्हारा दर्द जल्द ही कम होगा। जख्म भी भर जाएंगे और तुम हाथ भी हिला सकती हो। ओके? इसलिए पाठशाला में न जाने की कोई आवश्यकता नहीं है और तुम अपने दोस्तों से भी मिल सकती हो, लेकिन तुम्हें थोड़ा सावधान रहना होगा। ओके?
सचमुच डॉक्टर, मेरी दोस्त निशा है, वो भी बीमार है, लेकिन वो स्कूल नहीं आ रही है। क्या आपको पता है, उसके भाई ने हमें बताया है कि उसको बुखार, जुकाम और सर्दी है और इसलिए उसे घर पर आराम करने के लिए कहा है।
ओके।
उसकी माँ ने उससे हमसे खेलने भी नहीं दिया दो दिन से।
हम्म। देखो रिया, ये इसलिए है क्योंकि निशा किसी संसर्ग के कारण अस्वस्थ है, शायद फ्लू। इसीलिए उसे दोस्तों से मिलने के लिए मना किया गया है ताकि उसका संसर्ग स्वस्थ बच्चों को ना हो।
इसका क्या अर्थ है? वो और मैं, हम दोनों ही बीमार हैं, लेकिन मैं दोस्तों से मिल सकती हूँ और वो नहीं मिल सकती। ऐसा क्यों डॉक्टर?
<laughs> रिया, तुम एक होशियार लड़की हो, तुमने सही पूछा है। मैं समझाता हूं तुम्हें। ओके, now सी, तुम और निशा दोनों भी अस्वस्थ या बीमार हो। ओके, तुम दोनों भी शायद दर्द, जलन और पीड़ा से त्रस्त हो, किंतु उसमें एक बड़ा अंतर है। निशा को संक्रामक रोग हुआ है और तुम्हें असंक्रामक। इसीलिए निशा जब तक बीमार है तब तक स्वस्थ लोगों से मिल नहीं सकती, क्योंकि वहां दूसरे लोग शायद उसी संक्रमण का शिकार होकर बीमार पड़े, इसकी संभावना है। किंतु जबकि तुम्हें संक्रामक बीमारी नहीं है, इसीलिए तुम्हारे संपर्क में जो स्वस्थ लोग आएंगे उन्हें तुम्हारे कारण कोई बीमारी नहीं होगी। या फिर ऐसा भी कहा जा सकता है कि तुम्हारी बीमारी स्वस्थ लोगों में नहीं फैलेगी।
ये तो बहुत दिलचस्प है। क्या इसका मतलब है कि हम मनुष्य अलग-अलग बीमारियों से त्रस्त होते हैं?
हाँ रिया, तुमने बिल्कुल सही कहा।
डॉक्टर, क्या आप मुझे ऐसे अनेक प्रकार के रोगों की जानकारी दे सकते हैं?
जरूर रिया, तुम्हारे जैसे होशियार लड़की को बताने में मुझे खुशी मिलेगी। तो हम शुरू करते हैं। अगर कुछ तुम्हारी समझ में ना आए तो बेझिझक होकर पूछना। ओके?
ओके डॉक्टर, शुरू करें।
ओके, कभी कभी हम मन और शरीर की अच्छी अवस्था से भटकने का अनुभव करते हैं। ओके, ये सब दर्द का अनुभव, बुखार, अस्वस्थता, किसी अवयव की प्रतिबंधित गति, प्रतिबंधित क्षमता, शरीर के किसी भाग की कम क्षमता इस रूप में हो सकता है। या कभी-कभी चिड़चिड़ापन, अस्थिर भावनाएं या फिर अप्रसन्न करने वाली भावनाएं, कोई भी कारण हो हमें स्वस्थ नहीं लगता। कोई भी कारण हो हमें स्वस्थ नहीं लगता। इसको ही हम रोग कहते हैं। डिसईज मतलब स्वस्थ ना होना।
तो क्या हम रोगों की व्याख्या इस प्रकार कर सकते हैं कि शरीर की क्रियात्मक अथवा मानस शास्त्रीय दृष्टिकोण के अनुसार शरीर के महत्वपूर्ण जैविक क्रिया में रुकावट के कारण होने वाली स्थिति?
हाँ, ये सही है। रोग होने के लिए बहुत से कारण हैं। बड़े पैमाने पर कहा जाए तो रोग होने के लिए दो महत्वपूर्ण कारक है। पहला है आंतरिक कारक। तो आंतरिक कारक क्या है? इसका अर्थ है कि जन्म के समय से ही जातक के शरीर या मन के अंदर कोई कुरूपता, अशक्तता या दोष है। गर्भ का विकास ठीक से न होने के कारण शरीर के किसी भाग में अथवा अवयव में दोष निर्माण हो सकता है। ये आनुवंशिक दोष म्यूटेशंस के कारण भी हो सकता है जो जीन्स में मौजूद होते हैं, या फिर गुणसूत्रों के कारण जो कि आनुवंशिक सामग्री का वहन करते हैं। ऐसे कारणों से होने वाले रोगों को जन्मजात रोग कहते हैं, जो जातक को जन्म के समय से ही होते हैं। और दूसरा है बाह्य कारक, यानी वातावरण में से कुछ कारक शरीर और मन पर परिणाम करते हैं और रोग के लिए जिम्मेदार होते हैं। ये कारक भौतिक एजेंट यानी ऊष्मा, दाब, विकिरण, रासायनिक एजेंट्स, धुआं, पेस्टिसाइड्स, जहरीले वायु, औद्योगिक रसायन, एसिड अथवा जैविक एजेंट्स, बैक्टीरिया, फंगस, पैरासाइट्स, कीड़े, पराग और जीवाणु इत्यादि। ऐसे रोग जो वातावरण के कारकों के कारण होते हैं उन्हें संप्राप्त रोग कहते हैं।
डॉक्टर, क्या आप मुझे जन्मजात रोगों के बारे में विशेष रूप से बता सकते हैं जिससे हम उनको संप्राप्त रोगों से अलग कर पाएं?
हाँ रिया, हर प्रकार के रोग कुछ अद्वितीय विशेष होते हैं। नाउ सी, जन्मजात रोग ये व्यक्ति के जन्म से ही मौजूद होते हैं और संप्राप्त रोग ये व्यक्ति को जन्म के बाद होते हैं। कारणवाचक कारक व्यक्ति के शरीर में ही मौजूद होते हैं और कारणवाचक कारक आसपास से संप्राप्त होते हैं। जन्मजात रोग ऐसे बहुत से रोग आनुवंशिक होते हैं और एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में संक्रमित हो सकते हैं। तो संप्राप्त रोग ये रोग आनुवंशिक नहीं होते हैं और एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में संक्रमित नहीं होते हैं। इस प्रकार के कई रोगों का अभी तक इलाज नहीं है या अनुपचारित हैं और संप्राप्त रोग के कई रोगों का इलाज भी है और उपचार भी है।
ओह,
इस प्रकार के रोगों के उदाहरण हैं Down syndrome, sickle cell anaemia. तो इस प्रकार के रोगों के उदाहरण हैं typhoid, rabies, burns, allergies, food poisoning, common cold, fractures, AIDS, cholera etcetera.
धन्यवाद डॉक्टर इस उपयुक्त जानकारी के लिए। अब मैं समझ गई हूँ कि मेरे पैरों के जख्म और मेरे हाथ का फ्रैक्चर दोनों तत्कालीन कमजोरी है जो मुझे मैदान पर खेलते समय हुई है। अब मुझे याद आ रहा है, हमारा सबसे छोटा चचेरा भाई राहुल है, उसके बाएं हाथों में छह उंगलियां हैं। मैं सच हूँ अगर मैं इन्हें जन्मजात विकार कहूँ तो?
एकदम सही रिया। चाहे राहुल की ये असामान्य जन्मजात अवस्था हो, किंतु ये कोई विकलांगता या रोग नहीं है।
हम्म, अब मुझे समझ आया, पर मुझे एक शंका है।
प्लीज प्लीज पूछो।
क्या रोगों का वर्गीकरण करने का उनके स्वभाव और स्रोतों के अलावा और कोई मार्ग है?
हाँ, क्यों नहीं। बहुत बार हम रोगों का वर्गीकरण रोग का समय और उस रोग मुक्ति के लिए लगने वाला समय, इन चीजों के बलबूते पर भी करते हैं। इसका वर्गीकरण क्रॉनिक और एक्यूट में करते हैं।
अब इसका क्या अर्थ है डॉक्टर?
ओके, you see, अगर कोई व्यक्ति बहुत समय से एक रोग से पीड़ित है जिसकी तीव्रता कम से ज्यादा में है तो उसे क्रॉनिक रोग, और जो बहुत ही तीव्रता से कम समय में होता है उसे एक्यूट रोग कहते हैं।
क्या आप मुझे उन विविध मापदंडों के बारे में बता सकते हैं जिनके कारण हम क्रॉनिक और अक्यूट रोगों में अंतर स्पष्ट करें?
जरूर रिया। क्रॉनिक और एक्यूट बीमारियों के स्वरूप में कुछ महत्वपूर्ण अंतर है जिससे हम उनके बारे में बेहतर समझ सकते हैं। क्रॉनिक रोग इन रोगों की शुरुआत बहुत ही धीरे धीरे होती है, तो एक्यूट रोग इन रोगों की अचानक शुरुआत होती है। क्रॉनिक रोग शरीर में धीरे धीरे वर्धित होते हैं, इसीलिए ये रोग शरीर में गंभीर रूप लेकर रोगी के ध्यान में आने तक लंबे समय के लिए रह सकते हैं। तो एक्यूट रोग शरीर में गति से वर्धित होते हैं, इसलिए ये रोग बहुत ही कम समय में गंभीर रूप धारण करते हैं और उससे प्रभावित व्यक्ति के ध्यान में आते हैं।
ओह,
क्रॉनिक रोग पूर्णतः ठीक होने के लिए और उससे प्रभावित व्यक्ति फिर से स्वस्थ बनने में लंबा समय लग सकता है, तो एक्यूट रोग पूर्णतः ठीक होने में कम समय लगता है और उससे प्रभावित व्यक्ति जल्दी से स्वस्थ बनता है। क्रॉनिक रोगों के उदाहरण हैं arthritis, hypertension, diabetes, certain cancers, asthma etcetera. और एक्यूट रोगों के उदाहरण हैं burns, flu, typhoid, allergies, heart attack.
धन्यवाद डॉक्टर, बहुत बहुत धन्यवाद। आपने व्यस्त दिन में से समय निकाल कर आपने मुझे बताया, धन्यवाद।
ये मेरा सौभाग्य है, तुम्हारे दोस्तों को भी ये जानकारी दे दो, ठीक है?
हाँ ज़रूर।
अलविदा रिया, तुम्हारा दिन भी शुभ रहे और तुम्हारे जल्दी ठीक होने के लिए मैं दुआ करता हूँ। सारी दवाइयाँ समय पर लेना, ठीक है?
Okay, bye.